सवाल ये है कि कृष्ण की फिलोसोफी, गीता, कस्तमाल भारत में व्यापार को बढ़ाने के लिए कैसे कर सकते हैं? मैंने गीता नहीं पढ़ी है, सच में मैंने नहीं पढ़ी है, माफ कीजेगा, क्योंकि मेरे लिए मेरी अपनी दृष्टी ने मुझे कभी निराश नहीं किया है, इसलिए मैं हमेशा सभी गरंतों से दूरी रहा, क्योंकि मैं खुद को अलग-अलग चीज़ों से भरना नहीं चाहता था, सिर्फ एक चीज जो मैंने सीखी और जो मैं आज भी करता हूँ, अगर मैं किसी चीज़ को देखता हूँ, या किसी इनसान को देखता हूँ, तो उसका अतीत, वर्तमान और भविश्य जान जाता हूँ, मैं उन पर इतना ध्यान देता हूँ, मैं ऐसे नहीं देखता, जब मैं देखता हूँ, तो अपना सब कुछ लगाकर पूरी तरह देखता हूँ, अगर आप परियाप्त ध्यान दें, तो ऐसा कुछ नहीं, जो आप नहीं जान सकते, तो कभी भी मेरे पास ग्रंथों को ढूंडने का कोई कारण या जरुरत नहीं रहे। मैं सभी ग्रंथों का आदर और समान करता हूँ, मैं उनका विरोधी नहीं हूँ बात बस इतनी है कि मेरे पास कभी समय ही नहीं था ये पूरी प्रक्रिया इस तरह शुरू हुई जब मैं बहुत छोटा था मुझे समझ आया कि मुझे कुछ भी नहीं पता देखिए अगर आप ये समझ जाते हैं कि आप नहीं जानते अगर आपको पूरी तरह से ये एहसास होता है कि आप कुछ भी नहीं जानते तो ध्यान देना स्वभाविक होगा क्योंकि आप सब कुछ जानते हैं मैं इस आदमी को जानता हूँ, इसे जानता हूँ, इसे इसे इसे, आप बस कलपनाएं कलपनाएं और कलपनाएं करते हैं, खेर मैंने इसका अलग तरीके से उप्योग किया है, लेकिन अगर आप बिजनस कर रहे हैं, अगर ये बिजनस के इरादे से है, सारे अफसर सिर्फ एक आखी इनसान की ओर जाते हुए दिखते हैं, किसी और की तरफ नहीं, ऐसा होने का सिर्फ एक ही कारण है, कि वो कुछ देख पा रहा है जो दूसरे लोग नहीं देख पा रहे हैं, ऐसा नहीं है कि वो दूसरों के लिए मौजूद नहीं है, कोई इसे देख पा रहा है और दू द्यान देना, बस ध्यान देना, इसी की कोशिश हम दोपहर में कर रहे थे, किसी खास चीज पर ध्यान न दे कर, बस ध्यान का अभ्यास करना, ध्यान देने का बहुत उचा इस्तर, जिसमें कोई केंद्र न हो, लेकिन जब आप इसे केंद्रित करें, तो किसी भी चीज को जान जाए ऐसा ध्यान कुछ भी जानने से नहीं चोकता तो मैंने हमेशा अपने ध्यान को उचा उठाने और तेज बनाने पर ध्यान दिया कभी भी कुछ याद करने पर ध्यान नहीं दिया क्योंकि आप जो इकठा करते हैं वो आप नहीं है मूल रूप से आप अपने होने के बारे में सिर्फ इसलिए जानते हैं क्योंकि आप फिलहाल थोड़ा ध्यान दे पा रहे हैं मान लिजे आप सो जाएं और आपका ध्यान खो जाएं तो आपको ये भी नहीं पता होगा कि आपका अस्तित्व है इसलिए आपके अस्तित्व का आधारी ध्यान है और इस ध्यान को किसी भी चीज का बंधक होने की जरूरत नहीं है आपको बस अपने ध्यान को तेज करना होगा देखे, अगर आपके हाथ में चाकू हो तो ये जरूरी नहीं कि आप इससे बस से भी काटे अगर आपके पास काफी तेज चाकू है तो आप इसे कुछ भी काट सकते हैं लेकिन महत्वपून बात ये है कि चाकू काफी तेज होना चाहिए इसलिए अगर आपका ध्यान काफी तेज है किसी खास चीज पर नहीं अगर आपका ध्यान ही बहुत तेज हो चुका है और अगर आप कोई खास काम करना चाहें तो आप उसमें सफलता पा सकते हैं मुझे लगता है कि मुझे एक समय के अपने कारोबारों के बारे में कुछ बताना चाहिए जब मैं आठ साल का था तब मेरे कारोबार शुरू हुए थे मेरे अंदर एक अजीब तरह का गर्व था इसलिए मैंने कभी अपने माता पिता से जेब खर्च के लिए एक रुपया भी नहीं लिया मैंने 6 या 7 साल की उम्र में ही पैसे कमाने शुरू कर दिये थे 8 साल की उम्र में मैं कुशल कारोबारी बन गया था मैं सरल चीजें करता था और आज भी मैं मैसूर में जाना जाता हूं क्योंकि मैं लोगों के घरों से सांप पकड़ता था अगर मैं एक सांप पकड़ता तो वो मुझे 25 रुपे देते, 60 के दशक में एक 7 से 8 साल के लड़के के लिए 25 रुपे लाखों के बराबर थे मैं खुशी से जूमता था, वहाँ पर एक भोजन शोध संस्थान था, CFTRI हर शनिवार की दोफर मैं वहाँ जाता था, मैं 4-5 सांप पकड़ता था और वे उन्हें नापते थे, मुझे ऐसे दिखाना पड़ता था अगर वे 3 फीट से जादा लंबे होते तो मुझे 50 रुपे मिलते और अगर 3 फीट से कम होते थे तो 25 रुपे मिलते थे एक दोफर में मैं 100 से 1.500 रुपे कमा लेता था, मुझे नहीं पता कि आप कलपना कर सकते हैं या नहीं, 60 या 70 के दशक में 8 से 10 साल के बच्चे के लिए 1.500 रुपे आज लाखों डॉलर्स की तरह है, ये रकम बहुत बड़ी थी, और मैं हर जगे जाता था, जो भी चीज मे जहां मैंने कुछ नहीं सीखा, पर पास हो गया, बस एक चीज थी कि तब तक मैं अपनी मोटर साइकल पर पूरा भारत घूम चुका था, जब मैं भारत के बॉर्डर तक पहुँचा, तब मुझसे अचानक मेरे ड्राइविंग लाइसेंस के अलावा किसी चीज की मांग की मुझे ये भी नहीं पता था कि पासपोर्ट जैसा कुछ होता है, देखिए आज की तरह नहीं था, आज हर 3-4 साल के बच्चे को पता होगा कि उसके पास पासपोर्ट होना चाहिए, मेरी उम्र 20 साल से जादा थी, लेकिन मुझे नहीं पता था कि पासपोर्ट होना चाहिए मैं बॉर्डर पर पहुँचा और फिर उन्होंने कहा आपका पास्पोर्ट का है मैंने कहा क्या? मेरे पास ड्राइविंग लाइसेंस है वे बोले नहीं, पास्पोर्ट होना जरूरी है फिर मैं नेपाल बॉर्डर से वापस मुड़ा और मोटरसाइकल पर वापस आ गया मेरा सिर्फ एक ही सपना था कि मैं मोटरसाइकल पर दुनिया भर की सैर करू इसलिए मैं कुछ करना चाहता था मैंने एक तरह की खेती शुरू की वेवसाई खेती मैं पैसे कमा रहा था मैंने सोचा कि मैं दो साल तक करूँगा और फिर चल पड़ूँगा लेकिन इसी दौरान मेरे बिजनेस अलग-अलग तरीकों से बढ़ने लगे मैं यही सब कर रहा था और फिर पास ही एक इंडस्ट्री शुरू होने वाले थी मैं उस व्यक्ति को जानता था जो इसकी देखरे कर रहा था मैं वहां गया और उससे मिलने के लिए उसके आफिस में बैठा था वे वाटर ट्रीट्मेंट प्लान्ट के बारे में बात कर रहे थे मैंने उनकी बातें सुनी वे ड्रॉइंग देख रहे थे मैंने पूछा क्या मैं ये करने के लिए आविदन दे सकता हूँ क्योंकि ये मेरे खेट के पास है वो बोला नहीं नहीं ये बहुत पेचिदा है मुंबई और बैंगलोर से कुछ एक्सपर्ट आएंगे और करेंगे तुम नहीं कर सकते मैंने कहा मुझे एक मौका दीजी देखते हैं मैंने उससे फाइल ले ली मैं वापस आया और सब कुछ पढ़ा फिर मैं तीन दिन बाद उसके पास गया और बोला मैं ये कर सकता हूँ वो बोला ऐसा मत करो तुम मेरे दोस्त हो मैं ऐसा नहीं कर सकता मैंने का नहीं बस मुझे टेंडर भरने दीजे उन दिनों नव करनाटक बुक स्टॉल हुआ करते थे वे बस रूसी किताबे बेजा करते थे वहाँ बड़ी साहितिक किताबे मिलती थी वहाँ लेव टॉल स्टॉय की वार एंड पीस दो रुपे में और इंजिनियरिंग किताबे एक या दो रुपे में मिलती थी सभी जिल्द बंद किताबे मैंने वाटर ट्रीट्मेंट प्लांट के बारे में दस किताबे खरीदी अपने खेत में बैठा और दिन रात उनको पढ़ता रहा मैंने खुद एक नई डिजाइन तयार की मैं वहाँ गया और एक लाग तुम ये नहीं करोगे मैंने कहा नहीं मैं ये कर सकता हूँ वो बोला तुम ये कर ही नहीं सकते ये देखो सबसे नजदी की टेंडर 32,00,00k का है और तुम बोल रहे हो एक लाग शेहतर राजा तुम ये कैसे करोगे मुझे एक दिन का समय दो मैंने कहा मैं वापस गया और फ और मैं तुम्हें एक भी रुपे एडवांस नहीं दूँगा। मैं फिर से गया और किताबे पढ़ी। मैंने कहां मैं ये कर सकता हूँ। मैंने ये काम सतर दिन से कुछ जादा समय में पूरा कर दिया। ऐसा करने में मुझे 90 हजार से कुछ जादा रुपे खर्च करने वे एक हेलिकॉप्टर में सिर्फ साइट दिखने के लिए आ रहे थे, वहाँ कोई भी नहीं था, मैं वहाँ गया और वहाँ एक इंजिनियर से मिला, वो अपना सिर्फ फोड़ रहा था, अब मैं क्या करूँ मुझे ये साइट मार्क करनी है, मैंने कहा मेरे पास खूटे हैं और सफेद कपड़ा है, मैं जाता हूँ और आपके लिए साइट मार्क कर देता हूँ, मैंने साइट मार्क की, 15 मिनट के काम के लिए उन्होंने मुझे 38,000 रुपे दिये, मैं अपनी मोटर साइकल पर गया और खुदी खूटे गार दिये, इस तरह से मेरा बिजनेस शुरू और हम एक बड़ी कंस्ट्रक्शन कंपणी बन गया, हम बड़े-बड़े काम कर रहे थे, लेकिन तभी मुझे आत्मग्यान मिल गया, इसलिए मैंने वो काम छोड़ दिया धन्यवाद सद्गुरु जी, आपका बहुत धन्यवाद ये कहानी शेयर करने के लिए, धन्यवाद प्रोफेसर, हमारे पास बिल्कुल भी समय नहीं बचा है, वरना हम इसे कम से कम आदा गंटा वर जारी रखते, ध्यान से सुनने के लिए दर्शकों को भी धन्यवाद